मोहब्बत वो खूबसूरत चीज़ है जो किसी इंसान को अगर सही तरीके से इस दुनिया में मिल जाए तो इंसान इस दुनिया को ही अपना स्वर्ग बना लेता है। लेकिन इसी मोहब्बत की एक ऐसी सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ जिसे सुनने के बाद शायद आपके भी पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। ये सच्ची घटना है उत्तर प्रदेश का एक ज़िला पड़ता है इटावा, जहाँ जिसके अंदर एक थाना पड़ता है, जहाँ पे एक कांस्टेबल जिसका नाम होता है दीपक सिंह एक महीने छुट्टियां बिताने के बाद वापस अपनी ड्यूटी पे आता है। लेकिन अगली सुबह जब वो ड्यूटी पे नहीं जाता है तो थाना के इंचार्ज दीपक सिंह के नंबर पे कॉल करता है ये जानने के लिए कि आखिरकार दीपक सिंह ड्यूटी क्यों नहीं आया है। जब वो थाना इंचार्ज दीपक सिंह के नंबर पे कॉल कर रहा होता है तो रिंग तो जारी है, लेकिन दीपक सिंह कॉल नहीं पिक करता है। तो वो थाना इंचार्ज एक कांस्टेबल को दीपक सिंह के घर पे भेजता है देखने के लिए कि जाकर देखो आखिर दीपक सिंह ड्यूटी क्यों नहीं आया है। जब वो कांस्टेबल दीपक सिंह के घर पे पहुंचता है तो देखता है कि दीपक सिंह के घर पे बाहर से ताला लगा हुआ है। तो वो कांस्टेबल दीपक सिंह के घर के खिड़की से अंदर झांकने की कोशिश करता है तो देखता है कि दीपक सिंह एक चेयर पे बैठा हुआ है और वो खून से पूरा लथपथ हुआ पड़ा है। ऐसी स्थिति में जब कांस्टेबल दीपक सिंह को देखता है तो उसके होश उड़ जाते हैं और वो वहाँ से उल्टे पर भागते हुए थाने पहुँचता है और जा कर के रिपोर्ट करता है कि साहब दीपक सिंह का किसी ने कत्ल कर दिया है। फिर क्या था, थाने के जितने भी अधिकारी थे सब भागते दौड़ते दीपक सिंह के घर पे पहुंचते हैं तो वाकई में देखते हैं कि दीपक सिंह एक चेयर पे पड़ा हुआ है और किसी ने उसकी गला रेत करके बेरहमी से हत्या कर दी है। सब पुलिस वाले एक दूसरे से आपस में बातचीत करने लगते हैं कि दीपक सिंह कल ही तो घर से वापस आया है, किसने आखिर इसकी इतनी बेरहमी से हत्या कर दी है। पुलिस वाले दीपक सिंह की शव को अपने कस्टडी में लेते हैं और लेने के बाद उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज देते हैं। लेकिन जैसी ये खबरें अखबारों से लेकर के सोशल मीडिया पर प्रेषित होता है, लोग काफ़ी डर जाते हैं और एक दूसरे से बातचीत करने लगते हैं कि जब एक पुलिस वाला ही अपने घर में सुरक्षित नहीं है तो भला हम आम पब्लिक लोगों की सुरक्षा कौन करेगा। यहाँ पे अब पुलिस वालों के ऊपर काफ़ी दबाव पड़ जाता है कि इस केस को जल्द से जल्द सॉल्व करना है। पुलिस वाले दीपक सिंह के घर में काफ़ी तलाश करते हैं, लेकिन कातिल का कोई भी सबूत पुलिस वालों के हाथ में नहीं मिलता है। तब जाके पुलिस वालों ने दीपक सिंह के कॉल के जरिए कातिल तक पहुंचने का कोशिश शुरू कर दिया। जब पुलिस वालों ने दीपक सिंह के सीडीआर मंगाया तो पता चला कि दीपक सिंह न जाने कई लड़कियों से बातचीत किया करता था। फिर क्या था, पुलिस वालों ने उन तमाम लड़कियों को अपने हिरासत में लिया और एक एक करके सबसे पूछताछ शुरू कर दी। उन तमाम लड़कियों ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया कि हाँ, हम दीपक सिंह के साथ में बातचीत करते थे, दीपक सिंह के साथ मेरा संबंध था, लेकिन उनमें से किसी भी लड़की ने इस चीज़ को इकरार नहीं किया कि हमने दीपक सिंह का कत्ल किया है। लेकिन उसी सीडीआर में एक ऐसा नंबर था जो उस कत्ल की रात उस एरिए में एक्टिव था और जब पुलिस वालों ने इस नंबर का ट्रेस किया तो पता चला कि ये नंबर बिहार का एक ज़िला पड़ता है सिवान, सिवान ज़िले का है, जो किसी एक लड़की के नाम पर रजिस्टर्ड है जिसका नाम है लाली।
पुलिस वहाँ से तुरंत सिवान आती है और उस लाली को अपने हिरासत में लेकर के और थाने में ले जा कर के अंदर कर देती है और लाली से पूछताछ शुरू करती है कि तुमने दीपक सिंह का कत्ल क्यों किया है। यहाँ पे लाली पहले तो इनकार करती है कि मैंने दीपक सिंह का कत्ल नहीं किया है, लेकिन जब पुलिस वाले लाली से सख्ती से पूछताछ करते हैं तो लाली कबूल कर लेती है कि हाँ, दीपक सिंह का कत्ल मैंने ही किया है। लाली सिवान की रहने वाली है, जो एक सिविल सर्विस का स्टूडेंट है, जो पढ़ने में काफ़ी तेज़ है और साथ ही साथ एक टिकटॉकर भी है, जो टिकटॉक की वीडियो बना करके टिकटॉक पे पोस्ट किया करती थी। लाली इतने पढ़ने में तेज़ थी कि लाली के घर वाले लाली पे आंख बंद करके भरोसा करते थे, क्योंकि उन्हें यकीन था कि लाली एक दिन हमारे घर का नाम काफ़ी रोशन करेगी। लेकिन लाली ने जब इस हत्या का पूरी कहानी बताई तो पुलिस वाले भी दंग रह गए कि भला एक लड़की ऐसे कैसे कर सकती है। लाली ने बताई कि मैं जब भी वीडियो बना करके और टिकटॉक पे पोस्ट किया करती थी तो ये दीपक सिंह मेरे वीडियोस को काफ़ी लाइक करता था और उसे शेयर करता था। इसके वजह से मैं दीपक से उसी टिकटॉक के चैटिंग के ज़रिए बातचीत करना शुरू कर दी और हमारी बातचीत इतनी काफ़ी आगे बढ़ गई कि हम दोनों एक दूसरे के पसंद करने लगे और एक दूसरे से प्यार कर बैठे। और इसके बाद से हम दोनों एक दूसरे से मिलने भी लगे। लेकिन जब भी हमारी मुलाकात होती थी तो हमारी मुलाकात आम मुलाकात नहीं होती थी, बल्कि एक पति पत्नी के जैसे मुलाकात होती। हम जब भी मुलाकात करते थे तो हमारे बीच संबंध हुआ करते थे। ये सिलसिला लगभग दो सालों तक चलता रहा, लेकिन अचानक दीपक सिंह एक महीने की छुट्टी लेकर के अपने घर चले जाता है और इसकी खबर लाली को नहीं देता है। दीपक सिंह जो छुट्टी लेकर के अपने घर जाता है वो शादी करने के लिए जाता है, लेकिन लाली को यहाँ पे मिस्टेक कर देता है बताना कि मैं एक महीने की छुट्टी लेकर के घर जा रहा हूँ शादी करने के लिए। लेकिन इसी बीच लाली दीपक सिंह को कई बार कॉल करती है ये जानने के लिए कि आखिर तुम मेरा कॉल क्यों नहीं पिक कर रहे हो। यहाँ पे दीपक सिंह लाली का कोई भी कॉल नहीं पिक करता है और गलती से अगर नंबर कोई पिक कर भी लेता है तो ये कह के टाल देता है कि दरअसल मैं अभी बिजी हूँ, मैं तुमसे बात नहीं कर सकता हूँ। लेकिन लाली कैसे भी इस चीज़ की पता लगा लेती है कि दीपक ने गांव जा कर के अपने घर जा कर के और शादी कर लिया है। तब लाली बार बार दीपक सिंह को कॉल करने लगती है। आखिरकार दीपक सिंह लाली का कॉल उठाता है तो लाली उससे काफ़ी सारे फटकार लगाती है और कहती है कि जब तुमको मुझसे शादी नहीं करनी थी तो तुमने मुझसे प्यार का झूठा नाटक क्यों किया, क्यों तुमने मेरे लाइफ को ख़राब किया, मैं बर्बाद हो चुकी हूँ और तुमने जा कर के अपनी शादी कर लिया। तो अपनी बीच बचाव करते हुए दीपक सिंह कहता है कि ये शादी मेरी मर्जी से नहीं हुआ, बल्कि मेरे घर वालों ने जोर ज़बरदस्ती से मेरी शादी की है। फिर यहाँ पे लाली दीपक से कहती है कि मैं तुमसे एक आखिरी बार मिलना चाहती हूँ, तो दीपक भी कह देता है कि ठीक है, मैं अपने घर से ड्यूटी वापस आ रहा हूँ, तुम वहीं पे मिलने के लिए मुझसे आ जाओ। लेकिन जब लाली दीपक से ये आखिरी बार मुलाकात की बात करती है तो लाली ने एक षड्यंत्र रच दिया। लाली ने दीपक से मिलने के लिए अपने साथ में अपने ही भतीजे, जिसका नाम है अभिषेक सिंह, अपने साथ ले लेती है और दीपक के घर पे जाती है। रात को दीपक खाना बनाता है और तीनों मिल करके खाना खाते हैं और सो जाते हैं। लेकिन दीपक जैसे ही नींद में सोता है, लाली और उसका भतीजा अभिषेक सिंह दीपक सिंह का मुंह दबा करके और तेज़ धार चाकू से दीपक सिंह का गला रेत देते हैं।
वहीं पे दीपक सिंह की मौत हो जाती है और फिर लाली और अभिषेक सिंह दीपक सिंह की बॉडी को उसी घर में छोड़ करके और बाहर से घर में ताला लगाकर वो वापस अपने होम टाउन चले आते हैं। वाकई में दोस्तों, जब ये कहानी लाली पुलिस वालों को सुनाती है तो पुलिस वाले भी दंग रह जाते हैं कि भला एक लड़की बिहार के सिवान ज़िले से आ करके और यूपी में एक पुलिस कांस्टेबल के उसी के घर में हत्या करके चले जाती है, इतनी हिम्मत आई कहाँ से। लेकिन जब ये खबरें सोशल मीडिया और अखबारों के माध्यम से लाली के घर पे पहुंचती है तो लाली के घर वाले भी यकीन नहीं कर पाते हैं कि लाली ऐसा कदम उठा सकती है, क्योंकि लाली के घर वाले लाली पे आंख बंद करके भरोसा करते थे। वो कहीं भी जाती थी घर वाले उससे नहीं पूछते थे, क्योंकि घर वालों को ये मालूम था कि लाली कभी भी कोई गलत गलत कदम नहीं उठाने वाली है। दोस्तों, यहाँ पे दीपक सिंह ने शायद एक बार भी अगर लाली को ये इन्फॉर्म कर दिया होता कि मैं शादी करने जा रहा हूँ, तो शायद एक छोटी सी गलती की वजह से दीपक सिंह भी आज ज़िंदा होता और लाली की भी ज़िंदगी नहीं ख़राब होती और साथ ही साथ लाली के घर परिवार वालों का भी भरोसा नहीं टूटता। दोस्तों, इस कहानी का मकसद मुझे किसी को तकलीफ़ पहुंचाना, किसी को ठेस पहुंचाना नहीं है। बस आपको बताना है कि आप जहां भी रहे सुरक्षित रहे और अपनों का ख्याल रखें। बाकी दोस्तों, ये सच्ची घटना की कहानी आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।